YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
वहीं चौथे अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के मौके पर आज देश भर में बड़ी संख्या में योगा अभ्यास कार्यक्रम आयोजित किए गए और पीएम नरेंद्र मोदी ने देहरादून में योग कार्यक्रम में हिस्सा लिया। करीब पचपन हजार लोगों के साथ पीएम ने योग किया। साथ ही कोटा में बाबा रामदेव के साथ दो लाख लोगों ने एक साथ योग किया, world रिकॉर्ड बनाया गया। योगाभ्यास के दौरान यहां एक व्यक्ति ने एक घंटे तीन मिनट तक शीर्षासन भी किया और पिछला रिकॉर्ड जो कि एक घंटे का था, अब नया रिकॉर्ड कायम किया गया है। एक व्यक्ति ने ढाई हजार पुशअप्स लगाए हैं। और कोटा में बाबा रामदेव के साथ योग सत्र में राजस्थान की मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने भी हिस्सा लिया। आयुष मंत्रालय के मुताबिक अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के मौके पर देश में करीब पांच हजार कार्यक्रम आयोजित किए गए। योग को बड़ी धूमधाम से मनाया गया। देश के कोने-कोने में केंद्रीय मंत्रियों समेत हजारों लोग सड़कों पर उतरे और योग करते नजर आए। इसके अलावा बीएसएफ, सीआरपीएफ, सीआईएसएफ जैसे केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों ने भी योग किया है इस मौके पर।
सभी भारतीयों के लिए गौरव की बात है कि आज जहां-जहां उगते सूरज के साथ जैसे जैसे सूरज अपनी यात्रा करेगा, सूरज की किरणें पहुंच रही हैं, प्रकाश का विस्तार हो रहा है। दुनिया के हर उस भूभाग में वहां लोग योग से सूर्य का स्वागत कर रहे हैं। हर जीवन को समृद्ध कर रहा है। जब तोड़ने वाली ताकतें हावी होती हैं तो बिखराव आता है व्यक्तियों के, समाज के बीच, राष्ट्रों के बीच बिखराव आता है। समाज में दीवारें खड़ी होती है, परिवार में कलह बढ़ता है और यहां तक कि व्यक्ति खुद ही अंदर से टूटता, टुकड़ों में बिखरता और जीवन में तनाव बढ़ता चला जाता है। इस बिखराव के बीच योग जोड़ता है, जोड़ने का काम करता है। आज की आपाधापी और तेज भागती जिंदगी में योग मन, शरीर, बुद्धि, आत्मा को जोड़कर व्यक्ति के जीवन में एक शांति की अनुभूति कराता है। व्यक्ति को परिवार से जोड़कर परिवार में खुशहाली बढ़ाता है, परिवार को समाज के प्रति संवेदनशील कर समाज में सद्भाव बढ़ाता है, समाज राष्ट्र की एकता के सूत्र बनते हैं और ऐसे राष्ट्र विश्व में शांति और सौहार्द लाते हैं। जब यूनाइटेड नेशंस में योग के लिए प्रस्ताव रखा, और ये यूनाइटेड नेशंस का रिकॉर्ड है, ये पहला ऐसा प्रस्ताव था जिसको दुनिया के सर्वाधिक देशों ने को स्पॉन्सर किया। ये पहला ऐसा प्रस्ताव था जो यूएन के इतिहास में सबसे कम समय में स्वीकृत हुआ। और ये योग आज विश्व का हर नागरिक, विश्व का हर देश योग को अपना मानने लगा है।